digu samas और द्वन्द्व समास में अंतर लिखिए। इसमें पहला पद संख्यावाची विशेषण तथा दूसरा पद प्रधान होता है। इसमें दोनों पद समान रूप से प्रधान अर्थात समान महत्व के होते हैं। क्या सीखा आपने? इसमें पहला पद संख्यावाची विशेषण तथा दूसरा पद प्रधान होता है, जैसे कि पंच और यह है बटी, तो पांच बटों का समूह, तो बट जो है ये पद प्रधान है, ठीक है। और जो पंच शब्द है ये क्या है? ये विशेषता बता रहा है, संख्यावाची विशेषण है ये। और इसमें दोनों पद समान रूप से समान महत्व के होते हैं, जैसे माता पिता आपके लिए हमारे लिए माता पिता दोनों समान रूप से महत्व के हैं। इसमें योजक चिन्ह नहीं होते हैं, तो पंचवटी में कहीं भी आपको योजक चिन्ह देखने को नहीं मिल रहा है। इसमें योजक चिन्ह आते हैं, जैसे माता पिता में आपने देखा ये योजक चिन्ह है। अब प्रिय छात्रों, अब हम आपको समझाते हैं। अर्थ की दृष्टि से यह समूहवाची होता है, इसमें समूह आता है, पंचवटी पांच बटों का समूह। इसका विग्रह करने पर और एवं या जैसे शब्द आते हैं, ठीक है। फिर इनके उदाहरण देख लेते हैं। पंचवटी पांच बटों का समूह, और इसका उदाहरण है द्वन्द्व समास का उदाहरण है माता पिता, माता और पिता। फिर इसका दूसरा उदाहरण देखते हैं चौराहा, चार रास्तों का समूह। फिर हम द्वन्द्व समास का एक और उदाहरण देखते हैं राजा प्रजा, राजा एवं प्रजा। तो प्रिय छात्रों, आपने इनका उत्तर अच्छे से समझा। अब हम विस्तार से इसका उत्तर समझते हैं। digu samas और द्वन्द्व समास में अंतर, ठीक है। परिभाषा भी इनसे बन सकती है और अंतर भी बन सकता है। तो परीक्षा में आपका digu samas और द्वन्द्व समास में अंतर पूछा जा सकता है। तो इसको याद कैसे करें वो देखो एक समस्या है, उसी समस्या के लिए वीडियो बनाते हैं। तो यहाँ digu samas में आप देखो यहाँ पर दुई आ रहा है, क्या आ रहा है? दुई शब्द आ रहा है। ये क्या है? संख्यावाचक है कि नहीं है? <clears throat> और यहाँ पर आप देखो द्वंद्व लिखा हुआ, क्या लिखा हुआ है? द्वंद्व। यहाँ पर आप देखो ये दोनों जो द्वा हैं ये एक जैसे हैं, समान है कि नहीं है? इनका समान महत्व है कि नहीं है? बिल्कुल समान महत्व है, ठीक है। और बच्चों जब समान समान शब्द आते हैं तो उनके बीच में क्या बच्चों योजक चिन्ह लगाते हैं। क्या लगाते हैं? जैसे यहाँ पर देखो माता पिता है, ये योजक चिन्ह है। इसमें बच्चों इस शब्द में कहीं भी आपको योजक चिन्ह नहीं मिलेगा। जब ये बच्चों योजक चिन्ह जो है हट जाते हैं, हट जाते हैं तो फिर इस इनकी जगह हम और लिख सकते हैं, एवं लिख सकते हैं, या लिख सकते हैं, ठीक है। और बच्चों जब संख्यावाची होती हैं, ऐसे पांच लोग, दस लोग, तो समूह बनता है। ऐसे चौराहा है, तिराहा है, समूह बनता है कि नहीं बनता है? ठीक है। तो बस इन्हीं शब्दों को ध्यान में रख करके अपन इसका उत्तर ज़िंदगी भर याद रख सकते हैं, ज़िंदगी भर याद रख सकते हैं। तो देखो इसमें पहला पद संख्यावाची विशेषण तथा दूसरा पद प्रधान होता है। जैसे पंचवटी, पंचवटी, पंच माने पांच और बटी माने वृक्ष, बट माने वृक्ष। तो जो बट शब्द है वो पद पर प्रधान है वो, और जो पंच शब्द है पहला पद है वो संख्यावाची है, इसलिए परिभाषा बनी है। इसमें पहला पद संख्यावाची तथा दूसरा पद प्रधान होता है। ठीक है, अब इसमें देखते हैं, इसमें दोनों पद समान रूप से प्रधान अर्थात समान महत्व के होते हैं। जैसे माता पिता हैं, आपके लिए हमारे लिए उतने ही सम्मान के लिए माता है, उसी उतने ही सम्मान के लिए पिता हैं, दोनों हमारे लिए समान महत्व के हैं। तो इसमें लिखा हुआ है, इसमें दोनों पद समान रूप से प्रधान अर्थात समान महत्व के होते हैं, जैसे माता पिता। अब फिर इसमें दूसरा पॉइंट है, इसमें योजक चिन्ह नहीं होते हैं, इसमें योजक चिन्ह कहीं नहीं होते हैं। जैसे पंचवटी है, इनके बीच में कोई चिन्ह बना हुआ नहीं बना हुआ। इसमें योजक चिन्ह आते हैं, जैसे माता पिता है तो बीच में जो चिन्ह है वो क्या है, योजक चिन्ह है, माने जोड़ने वाला, योज करने वाला, जोड़ने वाला। ठीक है, चलो अब प्रिय छात्रों आपका अगला पॉइंट क्या कहता है, अर्थ की दृष्टि से यह समूहवाची होता है। अर्थ की दृष्टि से यह समूहवाची होता है। जैसे हमने कहा चौराहा, चार रास्तों का समूह, यह समूह शब्द आया, अर्थ की दृष्टि से यह समूहवाची होता है। ठीक है, इसमें अपन लिखेंगे इसका विग्रह करने पर, ठीक है, और एवं या, तीन शब्द हैं, और एवं या जैसे शब्द आते हैं। अब इनका उदाहरण देखते हैं। पंचवटी, पांच बटों का समूह, इनमें देखते हैं माता पिता, माता और पिता, इसमें और आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है, फिर है चौराहा, चार रास्तों का समूह, ठीक है, और इसमें है प्रजा, राजा और प्रजा, राजा और प्रजा, राजा और नहीं है एवं है, ध्यान रखें, राजा प्रजा माने राजा एवं प्रजा। तो यहाँ देखो, यहाँ यहाँ पर समझो, देखो यहाँ पर माता और पिता, यहाँ ये चिन्ह हटा तो क्या आ गया, और आ गया, और यहाँ ये चिन्ह हटा, यहाँ एवं आ गया। यही तो बोला है, ये चिन्ह हटते हैं तो इसमें क्या क्या आता है, या तो और लग जाता है, या एवं लग जाता है, या या जैसे शब्द आ जाते हैं।